मैं कहीं कहीं राष्ट्री मुस्लिम मंच के जो प्रोग्राम है वो भी एक जमात BGB की है जो मसल्मानों को BGB से जोड़ने के लिए RSS से जोड़ने के लिए शायद बनाई गई है कहीं कहीं मैं उनके प्रोग्राम में शरीक हुआ हूँ और मैंने प्रोग्रामों की सदारत भी कि है जोट से दूर खापरों से भर पूर वतन समाचार मारे साथ बाच्चे तिले मौजूद है मौला ला याकूब बुलंद शहरी साहब आप आल इंडिया दीनी मदारी स्पोर्ट के सर्वरा हैं मौला साहब आपका इस्तिक्वाल है जजाकूम ल्ला खेर जज़ा हजरत यूपी का एलेक्शन है सामने फरवरी मार्च में खत्म हो जाएगा जिस तरह की सूरते हाल मसलमानों को लेकर है स्कूले पार्टी है कि मुसलमान जाएगा या कि हमारे साहरी दे कर乾क唉ंई है हाँ तो इसलिएक्वाट की खियादत को and मुसलमानों की सिम्मेदारों को चाहिए कि वो मुस्लिम वोट्टों को ज्याद से ज़ादा मुत्हित्व करें और पार्टी से उपर उठकर कंडिडेटों के साथ खड़े हो चाहिए वो कंडिडेट बीजीपी का ही क्यों न हो अगर वो अपने छेतर के लिए अपने लाके के लिए अपने वोटरों के लिए यकसा सोच रखता हो और मुलक का सेकुलर और जो दस्तूरी निजाम है उसकी बाला दस्ती को तस्लीम करते हुए वो सबको साथ लेके आगे बढ़ता हो तो उसको वोट देना चाहिए किसी एक पार्टी का बंदुआ मजबूर या गुलाम नहीं रहना चाहिए क्या हुज़े है कि मुसल्मान खुद को बीजेपी से और बीजेपी मुसल्मानों से दो में के दुसरे को अच्छूत क्यूं समझते हैं आपको क्या लगता है इसा कारण क्या है देखिए मुसल्मान तो बेजीपी के करीब आना चाहता है और कुछ मुसल्मान बेजीपी सरकारों के करीब है भी लेकिन बेजीपी की अपनी एक सियासी मजबूरी है फिरकापरस्ती और मधभी बालादस्ती BGP जो मुसल्मानों के मधभी मामलात में मदाखलत करती है इमान के साथ और मसाजिद के साथ, मदारिस के साथ और दीगर मधभी जो दस्तूर हमारे कवानी ने उसके साथ जो छेशाड करती है इसलिए मुसल्मान सब कुछ कुर्बानी दे सकता है और सतर साल से देता चला आ रहा है और सब कुछ बरदाश्ट कर सकता है लेकिन मधभी और ईमानी मामलात में एक गहरतमन्द और बाईमान मसलमान जो है कोई समझोता नहीं कर सकता है इसलिए मसलमान बीजेपी से दूर होता है लेकिन हज़ एक टीका सवाल है लेकिन है तो बहराल सवाल कि मसल्मानों ने खास तोर से शाही जामा मद्जिद से इस से पहले बीजेपी के समर्थन का ऐलान भी हो चुका है देखिए वो तो हरादमी जमूरी मुलके सबको अपनी अपनी राए का इजार करने का हक है लेकिन उस राय को अवाम किस हद तक मानती है वो एक मसला है वो एक सवाल है तो आज तक पूरे मुलक में अमूमी तोर पर जबके दूसरी मोदी जी का दूसरा दौर चल रहा है अकसर सूब बीजेपी की सरकार है लेकिन अमूमी दोर पर आज तक मुसल्मानों ने बेजिबी सरकार को या बेजिबी पार्टी को इसलिए कुबूल ने किया है कि वो मुसल्मानों के अकाइद, इमान और मदभी मामलात में बेजा और ताकत की बुनियाद पर मुदाखलत करती है वरना आप देखिए कि मुसल्मान एक हद तक बेजिबी की तरफ आया था, बेजिबी से जोड़ा था, बेजिबी के साथ काम करना चाहता था लेकिन बाबरी मशिद का जो फैसला आया, तमाम तर शवाइदाद और कवानीन को तसलीम करते हुए भी बाबरी मशिद की जमीन जो है, वो मंदर के लिए दे दी गई और सारे मुसल्मान गेरतमंदी मंद वाले मुसल्मानों ने अपने पैर बेजिबी से पीछा डालिये तो आप दोनों को एक दूसरे को मश्वरा दे ही देना चाहते हैं कि दोनों एक दूसरे पर भरोसा करें और जबरदस्ती ताकत का इंपोजना किया जाए मैं कहीं कहीं राष्ट्री मुसलिम मंच के जो प्रोग्राम है वो भी एक जमात बेजिबी की है जो मसल्मानों को बेजिबी से जोड़ने के लिए आरसस से जोड़ने के लिए शायद बनाई गई है कहीं कहीं मैं उनके प्रोग्राम शरीक हुआ हूँ और मैंने प्रोग्राम معاملات میں آپ جو دستوری ہمیں اختیارات ملیں اس میں کوئی شیرشار نہیں کریں تو ہم تعمیر ملک و ملت کے لیے پورے ملک میں آپ کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں اور جب آپ صحیح کام کریں گے ملک کے لیے تو اے ہم آپ کے لیے ملک میں چل کے بورٹ بھی مانگنے کے لیے تیار ہیں ہم کسی پارٹی کے بد Rebel mumزدور غلام نہیں ہیں کہ ہمیں ہر حال میں اسی پارٹی کا दिन्दा बात करना है जो सच्छा अच्छा काम करेगा जो अच्छा मुलक को जैसे मोदी जी का नाराईज तो सिर्फ नाराईज तो है वो सबका साथ सबका विकास सबका विश्वाज खुदा गरे जमीन पर उस पर अमल हो जाए तो ये सारे जगड़े मसले खुद बखुद जिन्हों ने ये बताने की कोशिश की है कि मसल्मानों को कम से कम बीजेपी की तरफ जाना चाहिए लेकिन इस शर्ट बे कि अगर बीजेपी मसल्मानों के अकाइद से मजहभी मौामलास से शिर्चाड़ नहीं करती है तो मसल्मानों को बीजेपी के साथ जाने में कोई गुर